केंद्र सरकार द्वारा पास किए गए बजट और निजीकरण के विरोध में United Forum of Bank Union के कर्मचारी अधिकारी धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और यहां पर बैनर चस्पा किए गए हैं, बैंकों का विलीकरण विलयकरण बंद करो, बैंकों का विलयकरण बंद करो, सेव पब्लिक सेक्टर बैंक्स। काफ़ी सारी समस्याएं हैं जिसको लेकर प्रोटेस्ट लगातार जारी है। सर, सबसे पहले नाम जानना चाहेंगे।
मेरा नाम एसपी सिंह है, मैं secretary UP bank employ union Moradabad unit.
किन चीज़ों को लेकर, किन मांगों को लेकर आपका ये प्रोटेस्ट है?
जो सरकार ने अभी 2020-21 का जो बजट पेश किया है साथी, उसके अंदर जो प्रोविजनिंग की गई है कि बैंकों को प्राइवेट किया जाए, ख़ास तौर से अभी नाम डिक्लेयर इन्होंने नहीं किया है, लेकिन इन्होंने कहा है कि दो बड़े बैंकों को प्राइवेट उनको बेचा जाएगा। एलआईसी का जो उसके अंदर जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बढ़ाया जा रहा है, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स को बेचा जा रहा है। और इसी के साथ साथ क्योंकि हम लोग इस बात के भी समर्थक रहे हैं कि ये जो कृषि के कानून बनाए गए हैं इनको वापस किया जाए। देश का किसान सड़कों पर है, जाड़े और ठंड के अंदर मर रहा है, इसीलिए बैंक एम्प्लॉई पूरे देश के अंदर जो बैंकिंग व्यवस्था है उसको बचाने के लिए आज जो है यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहा है। अभी आज चार तारीख है, आज हमारे पूरे United Forum of Bank Unions जो सभी अधिकारी और कर्मचारी सभी बैंकों के जिसके अंदर शामिल हैं, आज प्रोटेस्ट का काल हमारे पास आई थी और हम उसी के तहत ये काल को फॉलो कर रहे हैं। आगे नौ तारीख को हमारी हैदराबाद के अंदर मीटिंग है सभी बैंक्स के यूनाइटेड फोरम के बैनर के नीचे। आगे जो भी रणनीति होगी, जो भी तय किया जाएगा, और मुझे उम्मीद है कि बड़ी जल्दी ये प्राइवेटाइजेशन के ख़िलाफ़ हम लोग जो है बड़ी जल्दी धरना प्रदर्शन हड़ताल शुरू करेंगे। जो साथी हमारे लिए जो भी आदेश आएगा हम उसको फॉलो करेंगे। जो आज का मेन आज जो मुद्दा है वो यही है, जो बैंकों को प्राइवेटाइज करने का, जो बैंकों को बेचने का जो प्रस्ताव सरकार लेके आई है, हम उसका पुरजोर विरोध करते हैं।
सर, इसमें प्रोटेस्ट में मुख्य मांगे क्या है? आपका अभी बताया कि आपने किसान जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके फेवर में भी आप हैं।
देखिएगा, वो भी हम लोग पीछे करते रहे हैं, लेकिन आज भी हम उसका फेवर करते हैं। लेकिन आज का जो मुख्य मुद्दा है वो यही है कि जो बजट के अंदर बैंकों को बेचने का जो प्रस्ताव सरकार लेके आई है उसका हम पुरजोर विरोध करते हैं। साथ में जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स को भी बेचने का, तमाम सारे आपने पढ़ा होगा, छत्तीस पब्लिक सेक्टर यूनिट्स को बेचने का प्रस्ताव लेके आए हैं, जो कि सारे के सारे गवर्नमेंट सेक्टर के हैं, उनको बेचने का जो प्रस्ताव लेके आए हैं हम उसका भी विरोध करते हैं।
नेक्स्ट स्टेप क्या रहने वाला है आप लोग?
नेक्स्ट स्टेप देखिए, मैंने बताया नौ तारीख को अभी हमारी मीटिंग है हैदराबाद के अंदर, उसके अंदर जो भी निर्णय लिया जाएगा उसको हम लोग स्थानीय स्तर पर इम्प्लीमेंट करेंगे।